Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम IGNOU PhD Hindi entrance के पाठ्यक्रम में संकलित नाटक एवं अन्य गद्य विधाएं के अंतर्गत किन्नर देश की ओर यात्रा वृत्तांत के परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं। Rahul सांकृत्यायन, जिन्हें महापंडित की उपाधि दी जाती है, हिंदी के एक प्रमुख साहित्यकार थे। वे एक प्रतिष्ठित बहुभाषाविद थे और 20वीं सदी के पूर्वार्ध में उन्होंने यात्रा वृत्तांत, यात्रा साहित्य तथा विश्व दर्शन के क्षेत्र में साहित्यिक योगदान दिए। राहुल जी हिंदी यात्रा साहित्य के पितामह कहे जाते हैं। बौद्ध धर्म पर इनका शोध हिंदी साहित्य में युगांतरकारी माना जाता है, जिसके लिए उन्होंने तिब्बत से लेकर श्रीलंका तक भ्रमण किया था। इसके अलावा उन्होंने मध्य एशिया तथा कॉकेसस भ्रमण पर भी यात्रा वृत्तांत लिखे, जो साहित्यिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। आगे देखते हैं। Rahul सांकृत्यायन के जीवन का मूल मंत्र ही घुमक्कड़ी यानी गतिशीलता रही है। घुमक्कड़ी उनके लिए वृत्ति नहीं वरन धर्म था। इनकी प्रमुख कृतियों को देखते हैं। कहानियों में सतमी के बच्चे, वोल्गा से गंगा, बहुरंगी मधुपुरी, कनैला की कथा। उपन्यास में 22वीं सदी जीने के लिए सिंह सेनापति, जय योद्धेय, भागो नहीं दुनिया को बदलो, मधुर स्वप्न, राजस्थान निवास, विस्मृत यात्री, दिवोदास। आत्मकथा में मेरी जीवन यात्रा, मेरी लद्दाख यात्रा, किन्नर प्रदेश में, रूस में 25 मास, यूरोप यात्रा। जीवनिया में सरदार पृथ्वी सिंह, नए भारत के नए नेता, बचपन की स्मृतियाँ, अतीत से वर्तमान, Stalin, Lenin, Karl Marx, Mao Tse Tung, Ghumakkar Swami, मेरे असहयोग के साथी जिनका मैं कृतज्ञ, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, सिंघल घुमक्कड़ जयवर्धन, कप्तान लाल, सिंघल के वीर पुरुष, महामानव बुद्ध। यात्रा साहित्य में लंका, जापान, ईरान, किन्नर देश की ओर, चीन में क्या देखा, मेरी लद्दाख यात्रा, मेरी तिब्बत यात्रा, तिब्बत में 1.25 वर्ष, रूस में 25 मास, विश्व की रूपरेखा, लहासा की ओर। आइए इस यात्रा वृत्तांत के पात्रों को देखते हैं। सरदार साहब, विद्याधर, सेक्रेटरी बाबू प्यारेलाल, मास्टर सोहनलाल, दौलत राम, नेगी ठाकर सेन, बाबू अमीचंद, बाबू लक्ष्मीचंद।
इस यात्रा वृत्तांत के उद्देश्य को देखते हैं। भारत सांस्कृतिक विविधताओं वाला देश है। यहाँ की सांस्कृतिक विविधता भारत के महत्व को समझने के लिए जरूरी है। राहुल जी किन्नर देश की यात्रा रचनाकार और सांस्कृतिक अध्येता की मानसिकता को लेकर करते हैं। स्थानीय वातावरण और प्रकृति के साथ एकाकार हो जाने की आकांक्षा उनमें व्याप्त है। किन्नर देश की प्रकृति, उसके विकास का जायजा, लोगों की वेशभूषा, भाषा आदि सभी चीज़ों का ज्ञान प्राप्त कर वे उस क्षेत्र का मानचित्र तैयार करते हैं। भौगोलिक बनावट, दुर्गम प्रदेश के कष्टमय जीवन और यात्रा की कठिनाई का वृतांत उनके अदम्य साहस का भी परिचय देता है। भूमंडलीकरण की इस दौर में जब स्थान और समय की दूरियां लगभग मिट सी गई है, हमारा ज्ञान चिंताजनक रूप से क्षीण होता जा रहा है। जिन स्थानों की यात्रा करते हैं उनके बारे में अधिकाधिक जानने की जिज्ञासा तो हमारे में नहीं होती। हम स्वयं अपने देश, अपनी भूमि के बारे में भी जानने का प्रयत्न नहीं करते। यह तथ्य स्वयं राहुल जी के महत्व को प्रतिपादित करने के लिए काफ़ी है। आइए देखते हैं इस यात्रा वृत्तांत के सारांश को। नई गद्य विधा होने के कारण यात्रा वृत्तांत ने अपनी समकालीन अन्य नई गद्य विधाओं से काफ़ी कुछ लिया है। जिन विधाओं की अनेक विशेषताओं को विशेष रूप से उसने आत्मगत किया है, उनमें प्रमुख रूप से आत्मकथा, जीवनी, कथा कहानी, संस्मरण और डायरी है। यात्रा वृत्तांत के बीच में जब किसी प्राकृतिक सौंदर्य का मानवीय भावाकुलता से लेखक विशेष अभिभूत होता है तो वर्णन काव्यात्मक रूप भी धारण कर लेता है। इस अर्थ में वह काव्य के तत्वों के करीब हो जाता है। यात्रा में आने वाली व्यवहारिक कठिनाइयाँ और यात्रा के दौरान रहने सहने, खाने पीने के आर्थिक व्यय का हिसाब किताब लगाने में वह जो तथ्यात्मक आंकड़े प्रस्तुत करता है, वहाँ उसके भीतर का अर्थशास्त्री मुखर होता है। यात्रा में पड़ने वाली स्थितियाँ, घटनाओं, भाषा भेद, संस्कृति भेद पर लगातार टिप्पणियाँ करते चलने के कारण वह एक साथ दार्शनिक, भाषाविद, संस्कृति विज्ञ सब कुछ हो जाता है। इसलिए यात्रा वृत्तांत के व्यापक परिप्रेक्ष्य को देखते हुए उसकी संपूर्ण विशेषताओं पर विचार करना संभव नहीं। किन्नर देश की ओर Rahul सांकृत्यायन के यात्रा वृत्तांत किन्नर देश में का प्रारंभिक अंश है, जिसमें लेखक अपने गंतव्य तक पहुंचने के क्रम में की गई यात्रा का विवरण प्रस्तुत कर रहा है। यात्रा वृत्तांत का एक अंश होने के बाद भी इसमें उनकी यात्रा पुस्तक की समस्त विशेषताएं मौजूद हैं। बल्कि यह कहना अधिक उपयुक्त होगा कि यात्रा वृत्तांत के इस अंश में उनके वृत्तांतों की सभी प्रमुख विशेषताएं समाहित हैं।
यात्री योचित अदम्य साहस। किसी भी यात्रा में साहस की आवश्यकता होती है और यदि यात्रा ऐसे स्थलों से की गई हो जहां दुर्गम पहाड़ों की चढ़ाई उतराई हो, परिवहन के सुकर माध्यमों का अभाव हो, जनाकीर्ण होने के कारण रास्ते में ठहरने और भोजन का समुचित प्रबंध न हो, तो ऐसी यात्रा में अतिरिक्त साहस की अपेक्षा होती है। यह दुर्गम यात्रा घोड़े, खच्चर और पैदल ही से तय की गई है। ऐसे स्थान पर घोड़े खच्चर का मिलना भी कोई आसान बात नहीं। मिल भी गए तो पूरा रास्ता सही सलामत पार कर पाएंगे, इसका कोई भरोसा नहीं। वैसी स्थिति में यात्रा वृत्तांत यात्रा कितनी कष्ट साध्य हो सकती है उसका कुछ अनुमान अनेक स्थानों पर परेशानियों से जूझ रहे लेखक की टिप्पणियों से सहज ही हो जाता है। जैसे 10 मील के रास्ते में उतराई या समतल पथ पर तो कुछ नहीं मालूम हुआ, किंतु अंतिम 4 मील कड़ी चढ़ाई के थे। धूप भी तेज थी, ऊपर से डायबिटीज़ वाले आदमी का तालू वैसे ही सदा सूखा रहता है। मत पूछिए अंतिम 4 मीलों में मेरी क्या गत बना दी। कष्ट असह्य था, किंतु हिम्मत छोड़ने की बात न थी। जानता ही था बिना सराहन पहुंचे शरण नहीं। 55 की आयु में डायबिटीज़ की बीमारी से जर्जर शरीर, लेकिन हिम्मत ऐसी कि लेखक की अदम्य इच्छा है कि वह बोरिया बिस्तर ले हमेशा के लिए घुमंतु जातियों के साथ हो ले। यह साहस ही उनकी यात्राओं का अविस्मरणीय बनाता है और पाठक के मन में लेखक के प्रति सम्मान और श्रद्धा जगाता है। हृदय की मुक्तावस्था की मादकता। यात्रा मनुष्य को मन बुद्धि से उन्मुक्त करती है, जिसमें उसके संस्कार और सामाजिक प्रतिबंध तिरोहित होने लगते हैं। यूरोप की तरह हमारा समाज अभी इतना वर्जना मुक्त और सहज नहीं हुआ कि सौंदर्य और सुरा की बात निर्व्याज कर सके, लेकिन यह बात यात्रा में उपलब्ध उन्मुक्तता ही है कि लेखक इस संबंध में निसंकोच अपने विचार प्रस्तुत करता जाता है। किन्नर देश में दाक्षा अर्थात अंगूर की मदिरा की किस्म और चलन का पूरा समर्थन करते हुए लेखक ना पी पाने की अपनी असमर्थता पर अफसोस के स्वर में कहता है, यदि मार्ग का अच्छा प्रबंध और खाने पीने के अच्छे स्थान बन जाएं तो भाग्यवानों को वहाँ शिबू, उदुम्बर, वरना किन्नरी सुरा सुलभ रहेगी। सिर्फ ख्यायामों की आवश्यकता है। साकी हजारों सुराही लिए यहाँ तैयार मिलेंगे। शैम्पेन और बरांडी को मात करने वाली किन्नरी सुरा यहाँ मौजूद है। मैं उसके घर में पहुँच गया हूँ, किंतु अभाग्य के लिए क्या किया जाए। पानी में मीन प्यासी कहना चाहिए। इस जन्म में तो ब्रह्मा ने सुरा चखना नहीं लिखा और अगले जन्म पर विश्वास नहीं।
ऐसी उन्मुक्त वर्जनाहीन टिप्पणियां वृत्तांत में बिखरी पड़ी है। यह कह सकना एक यात्री के लिए ही संभव है। सामान्यतया समाज इन्हें समाज विरोधी ही करार देगा। यही नहीं, स्त्रियों के सौंदर्य पर भी एक दो स्थानों पर इसी मुक्त भाव से राय प्रकट की गई है। मन की यह छंद मुक्तता अच्छे यात्रा वृत्तांतों का गुण है। इस यात्रा वृत्तांत में इसके दर्शन पग पग पर होते हैं। वैचारिक की आग्रहों की सटीक अभिव्यक्ति। प्रत्येक लेखक के कुछ न कुछ वैचारिक आग्रह और दुराग्रह होते हैं। अक्सर साहित्यिक विधाओं में उनकी प्रत्यक्ष या परोक्ष अभिव्यक्ति को आपत्तिजनक माना जाता रहा है, लेकिन यात्रा वृत्तांत ऐसी विधा है जिसमें वस्तु स्थिति पर सटीक टिप्पणी के कारण ये वैचारिक आग्रह एक आवश्यक हस्तक्षेप का रूप लेकर आते हैं। अपने विचारों को लेखक इस रूप में प्रकट करता है जैसे वह एक यात्री होने के कारण सहज भाव से टिप्पणी कर रहा हो। पाठक को यह वस्तु स्थिति के बयान का हिस्सा ही लगता है और असंगत नहीं मालूम होता। हिंदी पाठक जानते हैं कि राहुल सांकृत्यायन विचारों से मार्क्सवादी लेखक हैं और उन्होंने सैद्धांतिकी पुस्तकें लिखकर ही उनको प्रकट नहीं किया, अपने उपन्यासों, दर्शन ग्रंथों, इतिहास ग्रंथों में भी उन्हें छिपाया नहीं है। लेकिन उनके विचारों का पाठक के साथ पूर्ण तादात्म्य देखना हो तो वह उनके यात्रा वृत्तांत में ही मिलेगा। इस वृत्तांत अंश में लेखक प्रारंभ से अंत तक ऐसी टिप्पणियां करता चलता है जो घटनाओं के प्रसंग में होते हुए भी आग्रहों में वैचारिक है। कुछ एक उदाहरण ले तो सराहन नाम के इतिहास पर पंडित प्रवर मूर्खज पाटानंद के पोंगावाद पर टिप्पणी, भीम काली के मठ में रामचंद्र जी के खजाने का प्रसंग, सरकारी बंगलों को यात्री निवासों में बदल देने की सिफारिश, ब्राह्मणों और देवताओं पर कटाक्ष, किन्नौर के अन्य लोगों की दशा पर सहृदय टिप्पणियां आदि। यही नहीं, अतीत में राजाओं के व्यवहार, अंग्रेजी साम्राज्यवाद की मार और वर्तमान में सरकारी तंत्र की जड़ता और संवेदनाहीनता में भी ये वैचारिक आग्रह स्पष्ट दिखाई पड़ते हैं। किंतु सौभाग्य से सरकारी कायदे कानून जैसे निष्ठुर होते हैं वैसे उसके यह साधारण सेवक नहीं है। समझ में नहीं आता 10-5 दिन छोड़कर इन बहुधन संपादित बंगलों को साल भर बंद रखने से सरकार ने क्या लाभ समझा है। सरकारी अफसरों को पहले स्थान मिले ठीक, आज्ञा पत्र पाने वालों को भी पहले स्थान दिया जाए, किंतु खाली बंगले को साधारण यात्री के लिए क्यों नहीं खोल दिया जाए।
मैं जानता था राजा के विराज होने पर न जाने कितने घोड़े और साइस ही बेमालिक नहीं हुए हैं, बल्कि भीम काली के प्रताप से जीने वाले सारे रावी गांव के ब्राह्मणों में भी कुहराम मचा हुआ है। सरकार ने देवी के 80,000 खर्च को घटाकर 15,000 से कम कर दिया है। ब्राह्मण देवता जरूर घर पर निराहार पुरस्चरण करते होंगे। उनके लिए इससे अच्छा तो फिरंगियों का राज्य था। अच्छा देवताओं कोई परवाह नहीं, तुम्हारे पास कपड़े में लिपटी वह सतयुग की पोथी है, सुनते हैं उसमें सोना नहीं पारस बनाने की विधि लिखी है। गहन ऐतिहासिक और भाषाबोध। एक सामान्य यात्री जहाँ स्थानों को दृश्य वस्तु मानकर उनका आकलन करता है, वहीं राहुल जैसा यात्री उसके ऐतिहासिक और भाषागत संदर्भ में जाता है। इस तरह यह वर्तमान रूप एक विशेष अर्थबोध से आलोकित हो उठता है। इसके लिए महापंडित राहुल सांकृत्यायन जैसी तैयारी भला और किस लेखक में होगी। उनके लिए तो हर स्थल का इतिहास भाषा मूल हाथ का मैल है, जिसका कदम कदम पर वे उपयोग करते हैं और अपने संदर्भों से पाठक को आश्चर्यचकित कर देते हैं। यात्रा में पड़े एक मामूली से गांव सराहन के संबंध में उनका यह विवरण देखने से बात स्पष्ट हो जाएगी। सराहन का सतयुग का इतिहास भी ढूंढने पर मिल सकता है। द्वापर के अंत में जब श्री कृष्ण चंद्र आनंद कंठ द्वारिका में वास कर रहे थे तो इसका नाम सोनितपुर था। यही प्रचंड भुज दंड वानासुर की राजधानी थी। प्राचीन नाम सोनितपुर और वर्तमान नाम सराहन के महत्व के बारे में इससे बढ़कर और क्या कहा जा सकता है। और प्रमाण चाहिए तो वह स्वयं सराहन नाम में दिया है, जो सोनितपुर से ही बिगड़ कर बना है। लेकिन गांव के नाम को ऐसे पौराणिक संदर्भों से जोड़ने की प्रवृत्ति के प्रति राहुल जी सजग हैं, इसलिए इस मनगढ़ंत इतिहास की पोल पट्टी भी वे साथ साथ खोलते जाते हैं। किस भाषा तत्व या व्याकरण के अनुसार यहाँ के पंडित मूर्खज पाटानंद से पूछ लीजिए, जो यहाँ से थोड़ी सी नीचे के रावी गांव में सतयुग की पोथी लेकर बैठे हुए हैं। इस पोथी को ना इनकी हजार पीढ़ी पढ़ सकी है और ना वह खुद, बल्कि वह पोथी तह पर तह कपड़ों से लिपटी सारे कलयुग में भी ना खुली। और यदि राम जी की इच्छा होगी तो आग वाग लगने पर कोयला बनकर ही खुलेगी। राहुल के यात्रा वृत्तांत वृत्तांतों की यह अपनी विशेषता है कि वे अपनी यात्राओं में दृश्य और अनुभव गम्य के वर्णन के साथ मानव ज्ञान के समस्त स्रोतों से प्राप्त शोधों का उपयोग करते हैं। इस नए ज्ञान आलोक में स्थलों और जातियों का एकदम नया रूप पाठक को उपलब्ध होता है। इस प्रकार वे अपनी यात्रा में दृश्यमान से अनुभव और सामग्री ग्रहण ही नहीं करते, बल्कि उसे साथ साथ एक नया विशिष्ट अर्थ देते चलते हैं। पास के कटे खेत में अपनी रावटी डाले 11 खप्पा पड़े थे। खम तिब्बत में चीन की सीमा पर एक प्रदेश है। शायद इनके पूर्वजों में कुछ किसी समय खम से खाना बदोशी करने इधर आए हों, किंतु अब यह ना भाषा ही में खम के हैं ना वेशभूषा ही में। शायद इसलिए इन्हें सिर्फ खम्पा अर्थात खम्ब वाला ना कहकर ग्यग्गर अर्थात भारत खम्पा कहते हैं। आइए देखते हैं इस यात्रा वृत्तांत के महत्वपूर्ण पंक्तियों को। सराहन का सतयुग का इतिहास भी ढूंढने पर मिल सकता है। द्वापर के अंत में जब श्री कृष्णचंद्र आनंद कंद द्वारिका में वास कर रहे थे तो इसका नाम सोनितपुर था। यही प्रचंड भुज दंड वानासुर की राजधानी थी। यहीं उसकी कन्या उषा ने चित्रलेखा के खींचे चित्रों से अपने स्वप्नाभिलाषित प्रियतम अनिरुद्ध को पकड़ मंगवाया था। इसी अनिरुद्ध की अविच्छिन्न परंपरा पिछले महाराजा पदम सिंह और उनके वर्तमान चिरंजीवी वीरभद्र सिंह तक चली आई है। प्राचीन नाम सोनितपुर और वर्तमान नाम सराहन के महत्व के बारे में इससे बढ़कर और क्या कहा जा सकता है। और प्रमाण चाहिए तो वह स्वयं सराहन नाम में दिया है, जो सोनितपुर से ही बिगड़ कर बना है। किस भाषा तत्व या व्याकरण के अनुसार यहाँ के पंडित प्रवर मूर्खज पाटानंद से पूछ लीजिए, जो यहाँ से थोड़ा ही नीचे के रावी गांव में सतयुग की पोथी लेकर बैठे हुए हैं। इस पोथी को ना इनकी हजार पीढ़ी पढ़ सकी और ना वह खुद, बल्कि वह पोथी तह पर तह कपड़ों से लिपटी सारे कलयुग में भी ना खुली, और यदि राम जी की इच्छा होगी तो आग वाग लगने पर कोयला बनकर ही खुलेगी। अगली पंक्ति, मेरे मन में कभी ख्याल उठा था इन्हीं की भांति निर्द्वंद हो गधा, खच्चर और तंबू लिए एक देश से दूसरे देश में घूमूं। काश मैं 20 बरस का हो जाता, फिर इसी तरुण से कहता, लो दोस्त मुझे भी अपने परिवार में शामिल कर लो, खाने के लिए ही नहीं, उनके अपने साथ काम करने के लिए भी, अपने दुख सुख में शामिल होने के लिए भी। अगली पंक्ति, अब खप्पा लोग ऊपर की ओर जा रहे थे। खाना बदोशी जीवन के बारे में पूछने पर तरुण ने कहा, जीवन तो कठिन है, किंतु उसे छोड़कर बसते नहीं बनता। बसने पर आज की तरह ही खान पान की सामग्री जमा करना हमारे लिए संभव नहीं होगा। पश्चिमी तिब्बत में पहुंचते हैं, वहाँ यथेष्ट मांस मक्खन सुलभ होता है। यहाँ भी आसपास के लोगों से अच्छा खाते हैं, अच्छा पहनते हैं, न ऊधो का लेना न माधो का देना। उसकी बात में सच्चाई थी, इससे कौन झंकार इनकार कर सकता था। अगली पंक्ति, इन्हीं की भांति निर्द्वंद हो गधा खच्चर और तंबू लिए एक देश से दूसरे देश में घूमूं। काश मैं 20 बरस का हो जाता, किंतु क्या 55 साल से 20 साल के होने की औषधि दुनिया में प्राप्त हुई है। अगली पंक्ति, 10 मील के रास्ते में उतराई या समतल पथ पर तो कुछ नहीं मालूम हुआ, किंतु अंतिम 4 मील कड़ी चढ़ाई के थे। धूप भी तेज थी, ऊपर से डायबिटीज़ वाले आदमी का तालू वैसे ही सदा सूखा रहता है, मत पूछिए। अंतिम 4 मीलों में मेरी क्या गत बना दी। कष्ट असह्य था, किंतु हिम्मत तो छोड़ने की बात ना थी। जानता ही था बिना सराहन पहुंचे शरण नहीं। अगली पंक्ति, यदि मार्ग का अच्छा प्रबंध और खाने रहने के अच्छे स्थान बन जाएं तो भाग्यवानों को वहाँ सिबू उर्दवर वरना किन्नरी सुरा सुलभ रहेगी। सिर्फ खयामों की आवश्यकता है, साकी हजारों सुराही लिए यहाँ तैयार मिलेंगे। शैंपेन और बरांडी को मात करने वाली किन्नरी सुरा यहाँ मौजूद है। मैं उसके घर में पहुँच गया हूँ, किंतु अभाग्य के लिए क्या किया जाए। पानी में मीन प्यासी कहना चाहिए। इस जन्म में तो ब्रह्मा ने सुरा चखना नहीं लिखा और अगले जन्म पर विश्वास नहीं। अगली पंक्ति, किंतु सौभाग्य से सरकारी कायदे कानून जैसे निष्ठुर होते हैं, वैसे उसके यह साधारण सेवक नहीं है। समझ में नहीं आता 10-5 दिन छोड़कर इन बहुधन संपादित बंगलों को साल भर बंद रखने से सरकार ने क्या लाभ समझा है। सरकारी अफसरों को पहले स्थान मिले ठीक, आज्ञापत्र पाने वाले को भी पहले स्थान दिया जाए, किंतु खाली बंगले को साधारण यात्री के लिए क्यों नहीं खोल दिया जाए। अगली पंक्ति, मैं जानता था राजा के विराज होने पर न जाने कितने घोड़े और शाही सिंह बेमालिक नहीं हुए हैं, बल्कि भीम काली के प्रताप से जीने वाले सारे रावी गांव के ब्राह्मणों में भी कुहराम मचा हुआ है। सरकार ने देवी के 80,000 खर्च को घटाकर 15,000 से कम कर दिया है। ब्राह्मण देवता जरूर घर पर निराहार पुरस्चरण करते होंगे। उनके लिए इससे अच्छा तो फिरंगियों का राज्य था। अच्छा देवताओं कोई परवाह नहीं। तुम्हारे पास कपड़े में लिपटी वह सतयुग की पोथी है, सुनते हैं उसमें सोना नहीं पारस बनाने की विधि लिखी है। अगली पंक्ति, किस भाषा तत्व या व्याकरण के अनुसार यहाँ के पंडित मूर्खज पाटानंद से पूछ लीजिए, यहाँ जो यहाँ से थोड़ी सी नीचे के रावी गांव में सतयुग की पोथी लेकर बैठे हुए हैं। इस पोथी को न इनकी 1000 पीढ़ी पढ़ सकी है और न वह खुद, बल्कि वह पोथी तह पर तह कपड़ों से लिपटी सारे कलयुग में भी ना खुली। और यदि राम जी की इच्छा होगी तो आग बाग लगने पर कोयला बनकर ही खुलेगी। अगली पंक्ति, पास के कटे खेत में अपनी रावटी डाले 11 खम्पा पड़े थे। खम्म तिब्बत में चीन की सीमा पर एक प्रदेश है। शायद इनके पूर्वजों ने में कुछ किसी समय खम से खाना बदोशी करने इधर आए हों, किंतु अब यह ना भाषा ही में खम के हैं ना वेशभूषा ही में। शायद इसलिए इन्हें सिर्फ खम्पा अर्थात खम्बा वाला ना कहकर ग्यग्गर अर्थात भारत खम्पा कहते हैं।